Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Environment के current affairs के रिवीजन का ये हमारा 11वां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम July महीने के Environment के current affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article Guindy National Park के बारे में है। जो Guindy National Park है, ये अभी हाल ही में न्यूज़ में आया कि ये बहुत सारी इकोसिस्टम सर्विसेज प्रोवाइड करता है तमिलनाडु के चेन्नई के लोगों के लिए। तो इससे ये क्लियर हो गया कि तमिलनाडु में है। ये आठवां सबसे छोटा नेशनल पार्क है इंडिया का और कुछ एक नेशनल पार्क्स में से है जो चेन्नई के मेट्रोपॉलिटन एरिया में लोकेटेड है। अब देखिए, इको सिस्टम सर्विस प्रोवाइड करने का क्या मतलब होता है। हमारा जो Environment है वो हमें कई तरीके की सर्विसेज देता है। लाइक हमारे लिए हवा को साफ करता है। अगर आप एक एयर प्योरीफायर ले लें तो काफ़ी महंगा पड़ेगा। ये हमारे लिए पानी को क्लीन करता है, उसे एक मिनरल वाटर में कन्वर्ट कर देता है थ्रू इट्स वेरियस लेयर्स जो एक्वाफर में जाके इकट्ठा होता है। अगर आप पानी को खुद मिनरल वाटर बनाएं या उसे प्योरीफाई करें तो आपका कितना खर्चा आ जाएगा ना। तो मॉनेटरी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है वो सर्विसेज जो हमें हमारा इकोसिस्टम प्रोवाइड करवाता है। और भी कई सारी सर्विसेज हैं जैसे कि न्यूट्रिशंस की जो साइकिल्स हैं उनको कंप्लीट करना, बहुत सारी सर्विसेज हैं। तो नंबर ऑफ सर्विसेज हमें हमारा इकोसिस्टम देता है। इसी एस्पेक्ट में ये आर्टिकल न्यूज़ में आ गया था, ठीक है। Guindy National Park एक समय में गेम रिजर्व हुआ करता था। गेम रिजर्व एक ऐसा एरिया होता था जहां पर नोटिफाई कर दिया जाता था कि यहां पर जानवरों की हंटिंग की जाएगी गेम पर्पज से। तो हम सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी की बात करते हैं। 1977 में इसे तमिलनाडु के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दे दिया गया और 1978 में इसे नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया गया। इसी के पास में है गिंडी स्नेक पार्क, जिसे स्टैचुरी रिकॉग्निशन दे दिया गया है सेंट्रल जू अथॉरिटी की द्वारा 1995 में। फ्लोरा फौना की बात करें तो यहाँ पर आपको black buck, spotted deer, jackal, snake की वैरायटीज और सबसे ज़्यादा बर्ड्स की 60 से ज़्यादा बटरफ्लाइज की वैरायटीज मिलेंगी। इकोसिस्टम सर्विसेज का मतलब हमने समझ ही लिया है। आर्टिकल किंग कोबरा के बारे में है, जिसे अभी हाल ही में स्पॉट किया गया है तिल्लारी रिजर्व में। तिल्लारी रिजर्व भी इंपॉर्टेंट होगा हमारे लिए। बात करते हैं किंग कोबरा के बारे में भी। वैसे मैं आपको बता दूं कि किंग कोबरा दुनिया का सबसे लंबा वेनमस स्नेक है। हम पूरी प्रजाति की बात कर रहे हैं। जो जहरीले सांप होते हैं उनमें सबसे लंबा यही होता है। किंग इसे इसलिए भी बोलते हैं because काफ़ी जहरीला होता है, काफ़ी खतरनाक होता है। यूजुअली जो बाकी स्नेक्स होते हैं, अगर आप उनको गुस्सा दिलाएं या फिर उन्हें हर्ट करें तब वो नुकसान पहुंचाते हैं या फिर काटते हैं। ये तो कई बार महज देखकर ही दौड़ा लेता है, इसलिए भी खतरनाक माना जाता है। तो अभी इसे कंजर्वेशन रिजर्व में देखा गया जो कि तिल्लारी में है, महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा आपको ये। ये महाराष्ट्र का मैप है, यहाँ पर देखिए सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। तो ये तो बात हो गई कि मोस्ट वेनमस स्नेक है और सबसे लंबा वेनमस स्नेक भी है। इसका जो वेनम होता है वो काफी पोटेंट होता है, काफी ज्यादा जहरीला होता है। फर्दर एक सिंगल बाइट में ये बहुत ज्यादा न्यूरोटॉक्सिन निकालते हैं, मतलब जब काटते हैं तो पूरा जहर उगल देते हैं कि सामने वाला बचे नहीं। और एक छोटा सा हिस्सा भी इनके जो वेनम का है वो 20 लोगों को जान से मारने में सक्षम है। इवन एक हाथी को भी जो किंग कोबरा है वो अपने जहर से मार सकता है।
हैबिटेट की बात करें तो ये यूजुअली रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। इंडिया के प्लेन्स में, गंगा का जो प्लेन वाला इलाका है वहाँ पर अक्सर देखे जाते हैं। Southern China, south east Asia में भी मिल जाते हैं। ये बम्बू जो फॉरेस्ट का बाकी फर्दर फॉरेस्ट है, बम्बू का रीजन है, mangrove swamp, high altitude grassland या रिवर्स के आसपास के रीजन में बहुत आराम से मिलते हैं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इन्हें वल्नरेबल रखा गया है। साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 2 में। बात करते हैं तिल्लारी कंजर्वेशन रिजर्व के बारे में। ये स्टेट ऑफ महाराष्ट्र का सातवां वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर है। वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर एक ऐसा कॉरिडोर होता है जो दो वाइल्ड लाइफ रीजन को जोड़ देता है। मान लीजिए कोई बैरियर हमने क्रिएट कर दिया, रेलवे बिछा दिया, रोड बिछा दिया, तो हम लिंक कर देते हैं ताकि जानवर एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जा सके। कुछ समय पहले इसे कंजर्वेशन रिजर्व डिक्लेयर किया गया था। वेस्टर्न घाट में है। 9 विलेजेस को कवर करते हुए इस पूरे रेंज को तैयार किया गया है। ये कई सारे टाइगर, एलिफेंट की पॉपुलेशन के लिए एक ना केवल हैबिटेट की तरह वर्क करता है बल्कि उनको एक रास्ता भी देता है, जो 3 स्टेट्स में आसानी से मूव कर पाते हैं, गोवा, कर्नाटका और महाराष्ट्र। ये देखिए जो मदई सेंचुरी है गोवा की और भीमघाट कर्नाटका की, उनको आपस में कनेक्ट कर देता है। Semi evergreen forest, tropical moist deciduous forest और कई सारे यूनिक पेड़, बटरफ्लाइज, फ्लावर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हमारा next article albino palm civet के बारे में है। हाल ही में एल्बिनो कॉमन पाम साइवेट को देखा गया एक सौ उनतीस साल बाद सतकोसिया टाइगर रिजर्व में, एसटीआर में। ये छोटा कार्निवोर मैमल है जो कि फैमिली वेवेराइडी से बिलोंग करता है। टेरेस्ट्रियल भी है, जमीन पे भी मिलता है, अबोरियल भी है। अर्बोरियल इसका मतलब ये होता है कि पेड़ों पे रहते हैं। नॉक्टर्नल होता है, रात में एक्टिविटी करता है। एल्बिनो का मतलब यहाँ पे क्या है ये अभी समझते हैं। देखिए हैबिटेट उसके पहले देख लेते हैं। ये सदर्न और साउथ ईस्टर्न एशिया में पाए जाते हैं। कॉमनली आपको सदर्न चाइना, श्रीलंका और सदर्न इंडिया में मिल जाएंगे। ट्रॉपिकल Environment में रहना इनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसीलिए वार्म और टेम्परेट रीजन और ह्यूमिडिटी मैनेज कर लेते हैं। That's why ये यहीं पे रहना पसंद करते हैं। एल्बिनिज्म, जिसकी वजह से इसे एल्बिनो पाम साइवेट बोलते हैं। एल्बिनिज्म एक डिसऑर्डर है, हाइपोपिगमेंटरी डिसऑर्डर, जिसमें बॉडी में मेलानिन की कमी हो जाती है। इससे जो बॉडी का कलर होता है वो वाइट हो जाता है, आइज रेड हो जाती हैं, तो कलर्स नहीं आते बॉडी में। ये इस साइवेट में देखा जाता है, इसीलिए इसे एल्बिनो पाम साइवेट बोलते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ब्लैक पैंथर के बारे में है। हाल ही में कैमरा ट्रैप जो इंस्टॉल किया गया था नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व में, वहां पर हमने एक ब्लैक पैंथर को कैप्चर किया। अब देखिए ब्लैक पैंथर क्या होता है समझते हैं। ये एक मेलानिस्टिक लेपर्ड है, जिसे हम आम भाषा में ब्लैक पैंथर या फिर ब्लैक लेपर्ड बोलते हैं। मेलानिस्टिक होने का मतलब होता है, देखिए लिटरल वर्ड तो इसका मतलब ये होता है गहरा रंग। खैर जो भी वेरिएंट कैट्स के ऐसे हैं, लेपर्ड के, जगुआर के या ओसेलॉट के, जिनका कलर ब्लैक होता है, उन्हें जो एक्सपर्ट होते हैं वो मेलानिस्टिक कैटेगरी में डाल देते हैं, क्योंकि इनका रंग जो है वो गहरा है, यूजुअली ब्लैक, ठीक है।
हैबिटेट की बात करें तो ये south western China, Burma, Nepal, southern India और इंडोनेशिया में पाए जाते हैं। मलेशिया के कुछ हिस्सों में भी आपको मिल जाएंगे। इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया में आपको ये मिलेंगे कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला और महाराष्ट्र में। प्रोटेक्शन स्टेटस में आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये है वल्नरेबल, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में। यहाँ पर बात है, यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व के बारे में। महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के ईस्टर्न पार्ट में आपको यहाँ पे मिलेगा नवेगांव नेशनल पार्क। इसके आसपास कुछ और कंजर्वेशन एरियाज हैं जिनको मिलाकर ये बनता है। ये जो नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व है, एक्चुअली में इसमें कई सारे नोटिफाइड एरियाज आते हैं, जैसे कि नवेगांव नेशनल पार्क, ये आप यहाँ देख ही रहे हैं। Further Navegaon wildlife sanctuary, Nagzira wildlife sanctuary, new Nagzira wildlife sanctuary और कोका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये सब मिला के बनता है नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व। ये देश के बहुत इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व्स के साथ भी जुड़ता है, लाइक कान्हा और पेंच टाइगर रिजर्व जो मध्य प्रदेश में है, तदोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व जो कि महाराष्ट्र में ही है, और इंद्रावती टाइगर रिजर्व जो कि छत्तीसगढ़ में है। जो एन एन टी आर है यानी कि नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व, यहाँ पर आपको southern tropical dry deciduous forest मिल जाएंगे। नेक्स्ट आर्टिकल ग्रेवेलिया बोरो के बारे में है। ग्रेवेलिया बोरो, ठीक है। रिसर्चर्स ने भी हाल ही में स्पाइडर की दो स्पीसीज डिस्कवर की हैं। पहले का नाम है ग्रेवेलिया बोरो और दूसरे का नाम है डेक्सिपस क्लेनी। ये वेस्टर्न आसाम का जो चिरंग रिजर्व फॉरेस्ट है वहां पे मिला है। दोनों के बारे में बेसिक बातें कर लेते हैं। ग्रेवेलिया बोरो जो है ये बरो स्पाइडर है। बरो स्पाइडर मतलब जमीन के नीचे चलते हैं, ये जमीन के नीचे रहते हैं। 184 स्पीसीज हैं नेमेजिडियाई फैमिली की वर्ल्ड वाइड, उन्हीं में से एक है। फैमिली का नाम याद ना रहे परेशान मत होइएगा। इतना इंपॉर्टेंट है कि बरो स्पाइडर है कि 10 से 15 सेंटीमीटर जमीन के नीचे जो सैंडी लोम सरफेस होता है, जो नरम मिट्टी होती है, उसके नीचे ये जाके रहते हैं, ठीक है। ग्रेवेलिया बोरो जो है ये बोडो कम्युनिटी ने इसको नाम दिया है, जो कि आसाम में पाई जाती है बोडो कम्युनिटी ना। डेक्सिपस क्लेनी की बात करें तो ये ओरिएंटल जंपिंग स्पाइडर है। फॉर द फर्स्ट टाइम इनको यहाँ पे डिटेक्ट किया गया है। इनका डिस्क्रिप्शन एक स्वीडिश आर्कियोलॉजिस्ट ने इंडोनेशिया के सुमात्रा में दिया था 129 साल पहले। अभी ये पहली बार इधर देखे गए हैं आसाम में, ठीक है। इन्हें ओरिएंटल जंपिंग स्पाइडर इसलिए बोल रहे हैं कि वैसे तो ये बहुत धीमे चलते हैं, बट 25 मिलीमीटर तक की जंप लगा के ये अपने प्रे के ऊपर हमला करते हैं, तो ये नाम इन्हें इसलिए दे दिया गया। वाई से याक, ये आपने बचपन में जरूर से पढ़ा होगा, आज न्यूज में आया है, तो आइए विस्तार से पढ़ते हैं। हमारा पहला आर्टिकल हिमालयन याक्स के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि national research centre on yak ने, जो कि सिचुएटेड है वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में अरुणाचल प्रदेश के, उन्होंने एक टाई अप किया है। किसके साथ? नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के साथ। क्यों किया है? ताकि हिमालयन याक्स का इंश्योरेंस किया जा सके। अब ऐसा नहीं है कि ये हिमालयन याक्स खुद ही अपना प्रीमियम भरेंगे। हिमालयन याक्स को डोमेस्टिकेट किया जाता है हिमालयन पीपल के द्वारा। हाईली वैल्यूड होते हैं ये।
इनका दूध, जो इनका डंग है और इनके जो फर हैं उनकी काफ़ी अच्छी इकोनॉमिक वैल्यू होती है। लेकिन सीवियर क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से या फिर इलनेस की वजह से जब इनकी मौत हो जाती है तो जो इन्हें डोमेस्टिकेट करते हैं उन्हें काफ़ी लॉस होता है। अगर इनकी इंश्योरेंस की व्यवस्था रहेगी तो उन्हें कॉम्पनसेशन मिल जाएगा। याक बोविनी टाइप से बिलोंग करते हैं, वाइल्ड कैटल की कैटेगरी है। इसमें ही बेसन, बफेलोज और कैटल्स भी आते हैं। याक्स की खास बात ये होती है हिमालयन याक्स की स्पेशली, कि ये माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर बियर कर सकते हैं। एज I told you, ये हाईली वैल्यूड है हिमालयन पीपल के लिए। तिब्बतियन लीजेंड में इनका जिक्र मिलता है। ऐसा कहा जाता है कि तिब्बतियन बुद्धिज्म के जो फाउंडर रहे हैं गुरु रिनपोची, उन्होंने या रिनपोछे जो भी इसे प्रोनाउंशिएट करते हैं, उन्होंने फॉर द फर्स्ट टाइम पहले याक को डोमेस्टिकेट किया था। हैबिटेट की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, ये तिब्बतन प्लेटू और आसपास के जो एडजेसेंट हाई एल्टीट्यूड रीजन्स हैं, ऊंचाई वाले इलाके हैं, ये वहां का एंडेमिक है। एंडेमिक होने का मतलब आप जानते हैं ना, सिर्फ वहीं मिलता है और कहीं नहीं मिलता। याक्स कंफर्टेबली 14,000 फीट की ऊंचाई पर रह लेते हैं, लगभग चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार मीटर की ऊंचाई है ये, ठीक है। कई बार खाना ढूंढते हुए ये 20,000 फीट की, फीट की ऊंचाई तक चले जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि 12,000 फीट के नीचे आए, बिकॉज उसके नीचे का जो टेम्परेचर होता है ये इनके लिए फेवरेबल नहीं होता। इंडिया में याक कहाँ मिलेंगे आपको? इंडिया में मिल जाएंगे अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में और जम्मू एंड कश्मीर में। टोटल याक पॉपुलेशन इंडिया में 58,000 के आसपास है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में इनका स्टेटस वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में है और Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। So that was all about Himalayan yak. हमारा next article Lemru elephant reserve के बारे में है। छत्तीसगढ़ में ये रिजर्व प्रपोज्ड है, काफी इसका विरोध किया जा रहा है वहां के लोकल्स के द्वारा, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि उनका जो फार्म लैंड है, खेती करने वाली जमीन है, वो इसका हिस्सा बन जाएगी, तो वो लोग विरोध कर रहे थे। फर्दर इस बात का भी विरोध है कि अगर इसका एरिया काफी एक्सटेंड किया जाता है तो कई सारी कोल माइंस इसके अंडर में आ जाएंगी और उन्हें बंद करना पड़ जाएगा। हाल ही में छत्तीसगढ़ की सरकार ने प्रपोजल ये दिया कि जो लेमरू फॉर एलिफेंट रिजर्व है, इसका एरिया जो प्रपोज्ड है 1995 स्क्वायर किलोमीटर, उसे घटा के 450 स्क्वायर किलोमीटर कर दिया जाए। ध्यान देने वाली बात यह है कि ये एक्सटेंशन भी इन्होंने ही किया था। सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो अप्रूवल दिया था 2007 में, वो तो 450 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है उसी के लिए था। 2019 में छत्तीसगढ़ की सरकार ने ही इसका एरिया इंक्रीज करके 1995 स्क्वायर किलोमीटर किया था और अभी वो अगेन कह रहे हैं कि नहीं, हम एरिया रिड्यूस करना चाहते हैं, जो एरिया 2007 में था हम वही रखेंगे। तो हम, मैंने आपको बताया कि प्रॉब्लम क्या है, लोकल्स भी विरोध कर रहे हैं और ऑब्वियसली जिनके पास कोल माइंस की लीज हैं वो भी इसका विरोध कर रहे हैं। लोकेशन देखिए, जो छत्तीसगढ़ का कोबरा डिस्ट्रिक्ट है वहां पर यह है। ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर है, अगर हम एलिफेंट्स के लिए एक एरिया स्पेसिफाई कर देंगे तो ह्यूमन एलिमेंट कॉन्फ्लिक्ट थोड़ा कम होगा, वो अपने हैबिटेट में अच्छे से रह पाएंगे। आपको कुछ और भी प्रोटेक्टेड एरियाज छत्तीसगढ़ में मिलेंगे, लाइक अचानक मार tiger reserve, Indravati tiger reserve, Sitanadi Udanti tiger reserve, Kanger valley national park और बादलखोल, तामोर, पिंगला एलिफेंट रिजर्व, ये सब आपको वहां पे मिलेंगे। हमारा लास्ट आर्टिकल ब्रियम भारतीयंसिस के बारे में है। पोलर बायोलॉजिस्ट का एक ग्रुप अंटार्कटिका में एक्सपीडिशन के लिए गया था 2017 में। वो एक जगह पर रुक गए, उन्हें वहां पर एक मॉस मिला, शैवाल, आम बोलचाल की भाषा में काई। उन्होंने उसको कलेक्ट कर लिया, सोचे चलो इस पर थोड़ी स्टडी कर लेंगे। वो जब उसे यहां लेकर आए तो अभी हाल ही में डिस्कवरी में यह पाया गया कि ये शैवाल की प्रजाति for the first time discover की गई है। इसके पहले तक हमें इस मॉस की प्रजाति के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब के वैज्ञानिकों ने इसे खोजा है। ये रेयर और डार्क ग्रीन प्लांट की एक स्पीसीज है, जैसा कि आप इमेज में भी देख सकते हैं। ये हमें मिला है लार्सिमन हिल्स के पास में। लार्सिमन हिल वही रीजन है, वही एरिया है सदर्न ओशन के पास का, जहां पर इंडिया का जो भारती अंटार्कटिका रिसर्च स्टेशन है वो सिचुएटेड है। ये अंटार्कटिका है, अंटार्कटिका के ईस्टर्न रीजन में ये जो एरिया मैंने मार्क किया है यही है लार्सिमन हिल्स का रीजन, और यहाँ पर इस जगह पर हमारा जो रिसर्च स्टेशन है भारती वो सिचुएटेड है। तो इसी के पास में हमें ये चीज मिली हुई है। जो प्लांट स्पीसीज है इसे मॉस के तौर पर रिकॉग्नाइज किया गया। ये जो नई प्लांट स्पीसीज है इसे इंडियन साइंटिस्ट जो अंटार्कटिका में गए थे उन्होंने ढूंढा और इसे नाम दिया गया जो माँ भारती हैं, जो कि माँ सरस्वती का ही दूसरा नाम है, उनके नाम के ऊपर। फर्दर जो हमारा रिसर्च स्टेशन है उसका भी नाम भारती है, तो उसी नाम पर इसे भारतीयंसिस नाम दिया गया। फर्स्ट टाइम ऐसा कुछ हुआ है कि हमने किसी नई प्लांट की स्पीसीज को अंटार्कटिका में खोजा है। चार दशकों से हमारे रिसर्च स्टेशन वहां पर हैं। देखिए ये जो भारतीय रिसर्च स्टेशन है ये हमारा तीसरा रिसर्च स्टेशन है। मैं आपको एक सवाल पूछता हूं कि पहला रिसर्च स्टेशन कौन सा था जो हमने अंटार्कटिका में स्टैब्लिश किया था? आप मुझे ये भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कौन सा वो ईयर था जब हमने ये रिसर्च स्टेशन वहां पे स्टैब्लिश किया था। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन के बारे में है। इंडिया का जो पहला क्रिप्टोगैमिक गार्डन है जिसमें लाइकीन, फर्न्स, फंगाई की लगभग 50 से ज्यादा स्पीसीज मिलेंगी, इसे इनॉग्रेट किया गया है उत्तराखंड के देहरादून डिस्ट्रिक्ट में। यह है क्या? फर्स्ट ऑफ ऑल क्रिप्टोगैम क्या होते हैं? देखिए क्रिप्टोगैम प्लांट का एक क्लासिफिकेशन है। क्रिप्टोगैम क्लासिफिकेशन में ऐसे प्लांट्स आते हैं जिनमें हिडन रिप्रोडक्शन होता है, मतलब रिप्रोडक्शन के लिए जो फ्लावर्स या सीड्स रिक्वायर्ड होते हैं वो इनमें नहीं होते, रेदर ये अपने स्पोर्स के माध्यम से रिप्रोडक्शन करते हैं।
जो क्रिप्टोगैमी ये वर्ड है, इसका मतलब भी हिडन रिप्रोडक्शन होता है। मतलब इनके पास रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर विजिबल नहीं होता, सीड्स नहीं होते, फ्लावर्स नहीं होते, इसीलिए कई बार इन्हें फ्लावरलेस सीडलेस प्लांट कहा जाता है या फिर लोअर प्लांट भी कहा जाता है। हैबिटेट की बात करें तो ऐसे प्लांट्स यूजुअली मॉइस्ट Environment में उगते हैं। ये एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल प्लेसेस पर भी उग आते हैं। एल्गेई, ब्रायोफाइट्स, लाइकेन्स, फर्न्स और फंगाई ये क्रिप्टोगैम्स कैटेगरी में आने वाले कुछ बेस्ट नोन ग्रुप्स हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल टाइगर कॉरिडोर के बारे में है। राजस्थान की सरकार ने टाइगर कॉरिडोर डेवलप करने का प्लान किया है, जो newly proposed Ramgarh tiger reserve है उसको कनेक्ट करेगा रणथंभौर टाइगर रिजर्व और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व से। देखिए, टाइगर रिजर्व्स अलग-अलग रीजन्स होते हैं जहां पर टाइगर्स को कंजर्व करने की कोशिश की जाती है। अब टाइगर मतलब जंगल में रहता है, आप उसे ऐसा थोड़ी कहेंगे कि यहीं पे रहो, लेकिन यहां से यहां आने के लिए उसके पास एक कनेक्टिविटी होनी चाहिए। अगर फिजिकल इंफ्रा हमने डेवलप कर दिया है तो वो उनके लिए एक हिंड्रांस की तरह वर्क करता है। फर्दर अगर वो इस जगह को इस जगह से क्रॉस कर रहे हैं और यहाँ पर जो ह्यूमंस हैं वो रहते हैं, उनका सेटलमेंट है, कोई इंफ्रा है, तो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की भी संभावना बनती है। इसीलिए जो भी रिजर्व्स होते हैं, रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं, एरियाज होते हैं, उनके बीच में एक रीजन डेवलप किया जाता है जो इकोलॉजिकली सूटेबल हो उनके जानवर हैं और उनके जो प्रे हैं उनके फ्लो के लिए। अब इससे ये तीनों रीजन जब कनेक्ट हो जाएंगे तो जो इस लोकेशन पे टाइगर है वो खुद को आइसोलेटेड फील नहीं करेगा, वो यहाँ से यहाँ जा सकता है, यहाँ से यहाँ आ सकता है। वो स्मार्ट होते हैं, उन्हें पता है कि ये जो रास्ता है ये मेरे लिए सूटेबल है, मैं यहाँ से जा सकता हूँ। तो इसी उद्देश्य से जो कॉरिडोर्स हैं उन्हें डेवलप किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, टाइगर कॉरिडोर एक स्ट्रेच होता है जो दो या दो से अधिक टाइगर हैबिटेट्स को लिंक कर सकता है। ये तो बात हमने समझ ली। कॉरिडोर के बिना जो टाइगर्स होते हैं वो फ्रेगमेंटेड हो जाते हैं, इससे टाइगर की पॉपुलेशन आइसोलेट हो जाती है और उन्हें नुकसान होता है डेफिनेटली। रामगढ़ टाइगर रिजर्व की बात करें तो अभी हाल ही में इसे नॉड मिला है, संस्तुति मिली है, एक्सेप्टेंस मिली है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी से, जो उनकी टेक्निकल कमेटी है, उन्होंने बोला कि ठीक है अब हम इसे फोर्थ टाइगर रिजर्व राजस्थान का बनाएंगे। जो मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है राजस्थान के कोटा के नजदीक में है। 1955 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया था और 2004 में ये बना नेशनल पार्क। ये चंबल नदी जो है located on the eastern bank of Chambal river के ईस्टर्न बैंक पे आपको मिलेगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज इसे ड्रेन करती हैं। इस पार्क के आसपास आपको दो माउंटेन्स मिलेंगे जिनकी वैली में बीच में ये है, मुकुंदरा और गारगोला। बात करते हैं यहाँ पर देखिए टाइगर रिजर्व ये जो है इसमें तीन आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेगी। हम बात करेंगे, कर रहे हैं मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व की। एक तो है दारा, दूसरा है जवाहर सागर और तीसरा है चंबल। रणथंभौर टाइगर रिजर्व की बात करें तो राजस्थान में ही लोकेटेड है। बानस यहाँ पर जो रिवर है वो इसके नॉर्थ में है और चंबल रिवर इसके साउथ में। इसका जो नाम है वो रणथंभौर फोर्ट के नाम पर रखा गया है, जो इस पार्क के बीच में आपको मिल जाएगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल वक्वीटा पॉर्पोइजेस के बारे में है। मैक्सिको ने अभी हाल ही में एक डिसीजन लिया जिस पर कई सारे लोगों को निराशा हुई। उसमें यह था कि जो एक जोन था उसे फिशिंग फ्री जोन डिक्लेयर कर दिया गया था ताकि हम वहां पर जो भी वकीटा पोर्पोइजेस हैं उन्हें बचा सकें। अभी उन्होंने इस फिशिंग फ्री जोन में जो भी रिस्ट्रिक्शन थे उनको लूजन कर दिया है गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में। अब इससे जो वकीटा पोर्पोइज की स्पीसीज है जो लगभग खत्म होने वाली है उस पर खतरा और भी ज्यादा बढ़ जाएगा। ये है गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, ठीक है। गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में ही इस फिशिंग फ्री जोन को बनाया गया था। वकीटा पोर्पोइजेस ये दुनिया का काफी रेयर और छोटा मरीन एनिमल है जो लगभग एक्सटिंक्ट होने वाला है। इसे पांडा ऑफ द सी भी कहा जाता है बिकॉज आप इसकी आंखों के किनारे ये काले कलर का सर्कल देख सकते हैं जो आपको अक्सर पांडाज में देखने को मिलता है। 1958 में फॉर द फर्स्ट टाइम इन्हें डिस्कवर किया गया था। यूनिक इसलिए है बिकॉज इनकी जो फैमिली है ये ज्यादातर कोल्ड वाटर्स में पाई जाती है, लेकिन इस फैमिली में जो वकीटा पोर्पोइजेस हैं ये वार्म वाटर में मिलते हैं। इनके पीठ पर एक फिन होती है, वो मदद करती है जो भी हीट होती है उसे बाहर करने में। जो नदर्न गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया है वहां पर जो सी ऑफ कॉर्टेज है, यहां पर इस जगह को फिशिंग फ्री जोन डिक्लेयर किया गया था ताकि इन्हें बचाया जा सके। ये यूजुअली 50 मीटर जहां पानी हो, शैलो वाटर हो, वहां पर पाए जाते हैं। आईयूसीएन के स्टेटस में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। अक्सर इन्हें जो एक दूसरे प्रकार की मछली है टोटोबा, उसे पकड़ने के चक्कर में पोचर्स पकड़ लेते हैं और जान से मार देते हैं। जितने ज्यादा ये हर साल पैदा नहीं होते उतने ज्यादा पोचर्स इन्हें पकड़ के मार देते हैं, तो इनकी संख्या लगातार कम हो रही है। अगर प्रभावी कदम नहीं उठाए जाएंगे तो ये खत्म होंगे। कोई भी स्पीसीज अगर खत्म होने वाली है तो डेफिनेटली वो खतरे की बात है, वो कहीं भी हो। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गेको स्पीसीज के बारे में है। उड़ीसा के फॉरेस्ट ऑफिशियल ने अभी अनाउंस किया है जो एक newly discovered tiny gecko species है जीनस हेमीफाइलोडेक्टाइलस के, उसके बारे में कि उसे कैसे प्रिजर्व किया जा रहा है। ये जो स्पीसीज है इसे फॉर द फर्स्ट टाइम 2014 में उड़ीसा के गंजम डिस्ट्रिक्ट में स्पॉट किया गया था। उसी से इसे नाम दे दिया गया गंजम स्लेंडर गेको। ये हेमीफाइलोडेक्टाइलिस फैमिली से बिलोंग करता है। उस फैमिली का ये सबसे छोटा गेको है, ठीक है। गेको क्या होता है? ये रेप्टाइल्स होते हैं। रेप्टाइल्स देखिए दुनिया में हर जगह पाए जाते हैं, अंटार्कटिका को छोड़ के। कलरफुल लिजार्ड्स होती हैं ये, जो रेन फॉरेस्ट से लेकर डेजर्ट और कोल्ड माउंटेन स्लोप तक पाई जाती हैं। यूजुअली जो गेकोज होते हैं वो नॉक्टर्नल होते हैं, रात में ही अपनी एक्टिविटीज करते हैं। कई बार ये दिन में इंसेक्ट्स, फ्रूट एंड फ्लावर्स के जो नेक्टर्स हैं उन पर डिपेंड करते हैं, अगर ये दिन में एक्टिव हैं तो। हमारा next article new commission for air quality management के बारे में है। Ministry of environment, forest and climate change plan कर रही है कि अब वो एक बिल प्रपोज करेंगे जो कि एक एयर क्वालिटी कमीशन बनाने के बारे में होगा। That will be for the Commission for Air Quality Management in the National Capital Region and adjoining areas bill 2021। Monsoon session में इस बिल को रखे जाने का प्लान है। मैं आपको बता दूं कि ये बॉडी ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, अब इसके लिए कानून बनाने की बात चल रही है। इसे, इस बॉडी को जब बनाया गया commission for air quality management, तो इसके लिए एक ऑर्डिनेंस आया था। तो ऑर्डिनेंस के जरिए आप बना दोगे तो मैक्सिमम छह महीने तक रह सकता है, फिर आपको वापस से उसको लॉ बनाना पड़ेगा, कानून बनाना पड़ेगा। जब ये कानून बनेगा तो इसमें उन्होंने जो प्रावधान रखे हैं, जो ऑर्डिनेंस आया था, जिस ऑर्डिनेंस के तहत ये commission for air quality management बनाया गया था, उसमें कहा गया था कि अगर किसान पराली जलाएंगे तो उनको जेल भी हो सकती है। पंजाब हरियाणा में पराली जलाई जाती है, फसल को ऊपर से काट लिया जाता है और उसका नीचे का जो डंडा होता है तो उसको एक साथ वो जला देते हैं, because उसको कटवाने का खर्चा होता है और वो किसी काम का होता नहीं उनके लिए। अगली फसल बोने में भी दिक्कत होती है, तो वो उसे सिंपली जला देते हैं अगली फसल आसानी से उगा सकने के लिए। लेकिन इससे काफी पोल्यूशन फैल जाता है और पूरा स्मॉग वाली कंडीशन बन जाती है। तो इसे रोकने के लिए ये कानून लाया गया। अब कानून में बड़े स्ट्रिक्ट प्रावधान थे, मतलब अगर कोई पराली जलाएगा तो उसे फाइन भरना पड़ेगा और जेल भी हो सकती है। इसे काफी क्रिटिसाइज किया गया, मतलब इतनी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, इतना पोल्यूशन फैला रही हैं, लोग कितने कमर्शियल व्हीकल्स और पर्सनल व्हीकल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको जेल नहीं होगी, किसान पराली जला देगा तो जेल हो जाएगी। मतलब थोड़ा काफी क्रिटिसाइज किया गया सरकार को इस बारे में। तो सरकार ने अभी प्लान किया है कि भाई जेल वेल नहीं भेजेंगे किसी को, हाँ फाइन तो लगाएंगे, मतलब आप पराली मत जलाइए। इसमें यह भी था कि अगर आप पराली नहीं जलाते हैं, उसे कटवाते हैं, तो सरकार उसके लिए आपको इंसेंटिवाइज करेगी, लेकिन अगर आप उसे जला देंगे तो फिर आपको फाइन भरना पड़ेगा, एटलीस्ट अब जेल नहीं जाना पड़ेगा। तो Environment कंपनसेशन फीस तो लेवी होगी अगर आप, जो भी किसान हैं वो स्टबल बर्निंग करते हैं तो, ठीक है। Commission for air quality management की बात करें, Q A C A Q M की, तो इसे 2020 के अक्टूबर में ऑर्डिनेंस के माध्यम से बनाया गया था। इसके पहले की जो बॉडी थी environment pollution prevention and control authority, जब ये C A Q M, Q M आया तो इसने इसको अबॉलिश कर दिया और इसके सारे फंक्शंस अब ये सी ए क्यू एम परफॉर्म करने लगा। कमीशन को अगर इसके लिए भी बिल आ रहा है, अगर ये बिल पास हो जाएगा तो अब ये एक स्टैच्यूटरी अथॉरिटी बन जाएगी, ठीक है। ये कमीशन जो है वो सेंट्रल और स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो हैं, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यूपी और राजस्थान, उनको रिप्लेस कर देगा। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एक फुल टाइम चेयरपर्सन होंगे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सेक्रेटरी होंगे, या फिर वो स्टेट गवर्नमेंट के भी चीफ सेक्रेटरी हो सकते हैं। जो चेयरपर्सन होंगे वो तीन सालों के लिए अपने पद पर रह सकते हैं, लेकिन सत्तर साल से उम्र के अधिक तक नहीं। अगर वो अड़सठ साल में अपॉइंट होते हैं तो दो ही साल रह पाएंगे, ये मामला है। फर्दर देखिए, इसमें जो मेंबर्स होंगे वो कई सारी मिनिस्ट्रीज से होंगे और जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, कुछ एक्सपर्ट्स भी इस कमीशन का हिस्सा होंगे जो central pollution control board, ISRO और सिविल Society से आएंगे।
इनके काम क्या होंगे? डायरेक्शंस इशू कर सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट को कि एयर पोल्यूशन को कैसे कंट्रोल किया जाए। अगर कोई कंप्लेन करता है कि इस वजह से एयर पोल्यूशन हो रहा है एनसीआर रीजन में, आसपास के रीजन में, उसे भी वो हैंडल करेंगे। पैरामीटर्स बताएंगे कि कैसे एयर पोल्यूशन को कंट्रोल किया जाए। कोई वायलेटर है, कोई फैक्ट्री है, इंडस्ट्री है, वो लगातार पोल्यूट कर रहे हैं एटमॉस्फेयर, मान नहीं रहे हैं, तो उनके पास अधिकार है कि वो उसे बंद भी करवा सकते हैं। फर्दर इनके पास पावर है कि अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट ने डायरेक्टिव इशू किया है जो पोल्यूशन नॉर्म्स को वायलेट करता है, तो वो उसे भी ओवर रूल कर सकते हैं कि भाई आपका नहीं माना जाएगा, हम जो बोल रहे हैं वो माना जाएगा। हमारा next article great Indian bustard के बारे में है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी राज्यसभा को जानकारी दी। क्या जानकारी दी? कि जो कच्छ बस्टर्ड सेंचुरी है गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, जनवरी 1 जो इस साल का रहा यानी कि 2021 का, उसके डेटा के अकॉर्डिंग वहां पर कोई भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अब नहीं है। So that was the information जिसकी वजह से ये टॉपिक न्यूज में आया। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये स्टेट बर्ड है राजस्थान का और इंडिया की कुछ बहुत ही ज्यादा क्रिटिकली इंडेंजर्ड बर्ड्स में काउंट होता है। ये एक फ्लैगशिप ग्रासलैंड स्पीसीज है जिसके जरिए आप ये पता कर सकते हैं कि वहां की जो ग्रासलैंड इकोलॉजी है वो बढ़िया से है कि नहीं है। अगर ये खत्म हो रहे हैं तो इसका मतलब साफ है कि जो ग्रासलैंड इकोलॉजी है वो खराब हो रही है। ये दुनिया की कुछ हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड्स में से काउंट होती है, मतलब काफी भारी होती है, बड़ी होती है, लेकिन उड़ सकती है। हैबिटेट की बात करें तो ये आपको इंडिया में राजस्थान, गुजरात में मिल जाएगी प्राइमरली। इसके अलावा कुछ पॉपुलेशन महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में भी दिख जाएगी। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें, अभी अब तक आपको अंदाजा लग गया होगा कि इनकी संख्या कम है, तो ऑब्वियसली इनका जो उनका प्रोटेक्शन स्टेटस होगा दैट विल बी हाई। तो आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। साइट्स में अपेंडिक्स 1 में है, जिसका फुल फॉर्म होता है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. CMS के अपेंडिक्स 1 में है, यानी कि कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज, और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। थ्रेट्स की बात करें तो कई बार ये जो बिजली के तार होते हैं उनसे टकरा जाते हैं, इससे उनकी मौत हो जाती है। वैसे तो जो भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड बर्ड्स वगैरह होती हैं उनकी हंटिंग बंद होती है, रोक होती है, लेकिन पाकिस्तान में इनकी हंटिंग अभी भी प्रेवलेंट है। कुछ समय पहले मैंने एक आर्टिकल डिस्कस करके आपको बताया था कि सऊदी अरबिया से कुछ लोग पाकिस्तान आ रहे थे जिन्हें कुछ समय के लिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की हंटिंग अलाउ कर दी गई थी, जो कि काफी निराशाजनक था कि एक ऐसी स्पीसीज जो इतनी ज्यादा इंडेंजर्ड है आप उसकी हंटिंग अलाउ कर रहे हैं, किसी भी कारण से अलाउ कर रहे हो, बट ये गलत था। इनका हैबिटेट ऑब्वियसली खत्म हो रहा है, जो ग्रासलैंड है और एल्टर हो रहा है, इसी वजह से एग्रीकल्चर एक्सपेंशन की वजह से इनका जो हैबिटेट है वो खत्म हो रहा है, तो इनकी संख्या भी घट रही है। गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की बात करते हैं जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। Great Indian bustard project launch किया गया था राजस्थान की सरकार के द्वारा। इसमें यह था कि जो भी एरियाज ब्रीडिंग ग्राउंड है बस्टर्ड के, उनको हम आइडेंटिफाई करके फेंस कर देंगे ताकि वो प्रोटेक्टेड रहें और कोई दिक्कत ना हो। फर्दर उसके बाहर भी अगर कोई ब्रीडिंग इंक्लोजर है तो हम उसे सिक्योर करने की कोशिश करेंगे ताकि उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो।
उसके अलावा स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम है, integrated development of wild life habitat के तहत ये प्रोग्राम चलता है, जो ministry of environment forest and climate change का इनिशिएटिव है। उसके तहत हम इसको रख देंगे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को, प्रोटेक्शन अच्छा मिल जाएगा। जो एम ओ ई एफ सी सी है, यही मिनिस्ट्री जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, इसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, habitat improvement and conservation breeding of great Indian bustard and integrated approach. इसके माध्यम से भी हम इन्हें बचाने की कोशिश कर रहे थे।
इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ग्रॉस Environment प्रोडक्ट के बारे में। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने हाल ही में बताया कि वो जो उनके नेचुरल रिसोर्सेज हैं उसका ग्रॉस Environment प्रोडक्ट कैलकुलेट करेंगे। हम नॉर्मली जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद की बात करते हैं, यहाँ पर ग्रॉस Environment प्रोडक्ट की बात की गई है, जिसके थ्रू वो ये मेजर करेंगे कि जो वेटलैंड्स है या जो जंगल है उनकी क्या वैल्यू है, ताकि वैल्यू नेचुरल रिसोर्स की वैल्यू भी कैलकुलेट की जा सके और उसका क्या प्रभाव अर्थव्यवस्था पर हो रहा है, समाज पर हो रहा है, उसका भी हम एक डेटा क्रिएट कर पाएँ। तो ये नई बात नहीं है, इससे पहले कई देशों ने भी ऐसी बात करी थी। 1997 में रॉबर्ट कॉस्टांजा एक इकोनॉमिस्ट है, उन्होंने पहले बोला था कि एक ग्रॉस Environment प्रोडक्ट होना चाहिए ताकि उससे ये पता लगे कि आप जो डेवलपमेंट करें उससे Environment को कितना नुकसान हो रहा है, क्योंकि उसका प्रभाव भी आपके लोगों के ऊपर पड़ता है। तो ये असेसमेंट सिस्टम है, इससे इकोलॉजिकल स्टेटस पता चलता है। तो उत्तराखंड ऑलरेडी थोड़ा एक वल्नरेबल जोन में आता है, जहाँ पे अब टूरिज्म बढ़ रहा है, पहाड़ों का इलाका है, काफ़ी समस्याएं झेलनी पड़ रही है, तो इस एक अच्छा स्टेप है ये। तो इससे सर्विस वैल्यू इकोसिस्टम जो प्रोवाइड करता है इंसानों को, उसका पता लगेगा। इससे पहले चाइना ने भी बात करी थी कि वो भी ग्रीन जीडीपी को फॉलो करेगा, ताकि जीडीपी में जो नुकसान, जीडीपी की ग्रोथ की वजह से जो नुकसान अगर कहीं इकोसिस्टम को हुआ तो उसको जीडीपी से माइनस कर दिया जाएगा। ऐसा उन्होंने सोचा था पर अप्लाई नहीं किया, क्योंकि बहुत कम हो जाता उसके पास जीडीपी अगर आप ऐसा करते हैं तो। ऐसा कई जगह बात चली पर ऐसा कोई ने किसी बड़े देश ने अभी तक नहीं किया है। तो ग्रीन जीडीपी एक अच्छी पहल है उत्तराखंड के द्वारा, जिससे इकोनॉमिक ग्रोथ और एनवायरमेंटल फैक्टर्स दोनों को कैलकुलेट किया जाएगा कुछ काम करने में। तो एक टर्म होता है इकोसिस्टम सर्विसेज। इकोसिस्टम सर्विसेज की बात की कि जो हमारे आसपास के इकोसिस्टम है उसका क्या प्रभाव होता है हमारे जीवन में, हमारी अर्थव्यवस्था पे, हमारे सामाजिक जीवन पे। ये टर्म ही इसलिए बनाया गया था कि जो साइंटिस्ट हैं, जो एकेडमिशियंस हैं, वो देखें कि भाई Environment इकोसिस्टम का क्या प्रभाव हो रहा है, वो जो सर्विस प्रोवाइड की जा करवा रहे हैं। आपके पास पहाड़ हैं, नदियाँ हैं, तो वहाँ टूरिज्म हो रहा है, वहाँ हेल्थ बेनिफिट्स हो रहे हैं, उसको भी कैलकुलेट करना चाहिए। उसको हम, वो क्वान्टिफाइबल नहीं होता है, उसको हम कैलकुलेट नहीं करते, उसको कैलकुलेट किया जा सके, इवोल्यूशन में उसका क्या योगदान है वो भी जांचा जा सके, इसलिए भी इस टर्म का शुरुआत 1981 में किया गया था। तो इकोसिस्टम जो होते हैं वो फॉरेस्ट में हो गए, डेजर्ट में हो गए, जिस भी तरह से हो गए, जो भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं नेचुरल प्रोसेसेस में, उनके योगदान को भी गिनना इसका पार्ट है। तो कौन कौन सी इकोसिस्टम प्रोवाइड सिस्टम आप देख सकते हैं आसपास। अभी हमने देखा कि जो ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रहा है, तो अगर आपके पास एक तगड़ा सा फॉरेस्ट है तो आपका कार्बन सीक्वेस्टर कर रहा है, ऑक्सीजन क्रिएट कर दे रहा है, वाटरशेड प्रोडक्शन हो रही है, बायोडाइवर्सिटी बढ़ रही है एक जंगल से आपकी। तो ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट रखती हैं, प्ले करती हैं। इससे आपकी जीडीपी का बहुत सारा खर्चा बचता है, पॉल्यूशन कम होता है, आपको वहाँ खर्च नहीं करना पड़ता। तो ये सभी चीज़ें कैलकुलेट की जाती हैं, उससे ग्रॉस Environment प्रोडक्ट में कैलकुलेशन में सबका, सबकी बात की जाती है कितना एनवायरमेंटल सर्विसेज में लॉस हो रहा है या ग्रोथ हो रही है। तो ये बात कौन कर रहा है? उत्तराखंड गवर्नमेंट ने करी है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मागुरी मोटापंग वेटलैंड के बारे में। ये असल में हाल ही में काफ़ी विवाद चल रहा है यहाँ पर। मागुरी मोटापंग वेटलैंड या भील भी इसे कहते हैं। तो मगुरी मतलब होता है एक कैटफिश, उसको कहते हैं कि मगुरी कहते हैं उसको लोकल भाषा में। तो वहाँ यहाँ बहुत सी मगुरी मछलियाँ पाई जाती हैं, तो इसलिए इसका नाम ये पड़ा। और यहाँ जो आसपास तिनसुकिया का इलाका असम का है, वो ये रीजन है तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में। अब ख़ास बात यह है कि यहाँ पर एक important Dihing Paikal wild life sanctuary भी है, डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट है तो पास में आपकी ब्रह्मपुत्र भी बह रही है, यहाँ आपका डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क भी है। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है इंडिया का बायोलॉजिकल और बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से। यहाँ पर एक डक भी देखा गया था, आपको पता है कौन सा डक देखा गया था यहाँ? यहाँ मैंड्रिन डक देखा गया था काफ़ी सालों बाद, जो बहुत ही रेयर एक डक होता है। तो वो आपको पता चाहिए मैंड्रिन डक कहाँ देखा गया था। तो वो देखा गया था मगुरी मोटा मोटापंग वेटलैंड में ही। तो उससे और इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई थी। हाल में यहाँ कुछ ऑयल स्पिल भी हुआ था। तो कोई विवादों के हिस्से में इलाका रहा डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क का, जो तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अब डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क कहाँ पर है मैप्स में, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा, ये एक बायोस्फीयर रिजर्व है जो कि नामधापा नेशनल पार्क का एक इकोलॉजिकल कॉरिडोर है। क्यों भाई, क्या कॉरिडोर की क्या कहानी है? एक तो इसके आसपास Indo Burma biodiversity hotspot hotspot का हिस्सा है। अगर एनिमल डाइवर्सिटी यहाँ ज़्यादा है तो जानवर एक ही जगह सीमित नहीं रहते, वो मूव करते रहते हैं। तो वो कॉरिडोर एक तरह से प्रोवाइड करता है बायोडाइवर्सिटी या फ्लोरा फोना के मूवमेंट का भी। तो ये असल में एक वेटलैंड है जहाँ पर कई सारे आपके स्वॉम्प फॉरेस्ट हैं, ग्रासलैंड है, तो कई सारी आप डाइवर्सिटी यहाँ देखते हैं और लगभग 105 स्पीसीज ऑफ बटरफ्लाई रहते हैं, इतनी एम्फीबिया 70 स्पीसीज रहते हैं। तो एक बहुत बड़ी डाइवर्सिटी यहाँ देखी गई है और एक important bird and biodiversity area ये है, इसको कि बॉम्बे नेशनल History Society ने इसको डिक्लेयर कर रखा था 1996 में। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि कहाँ पर लोकेटेड है डिब्रू सैखोवा बायोस्फीयर रिजर्व, किसका कॉरिडोर है। ये इंडो बर्मा जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट का पूरा इलाका है उसको लिए कॉरिडोर प्रोवाइड करता है, नामधापा नेशनल पार्क के लिए कॉरिडोर प्रोवाइड करता है। और कहाँ पर है, क्या मिला, मैंड्रिन डक की बात हो रही है यहाँ, और भी विवाद चले थे, ऑयल स्पिल भी कुछ टाइम पहले यहाँ हुआ था, एक ब्लास्ट हुआ था। तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो बात हो गई मगुरी मोटापंग वेटलैंड की, तो कहाँ लोकेशन है ये आपको पता रहेगा।
चाहिए। आगे बात आती है, त्रिपुरा गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया है फार्मर्स को कि वो अगरवुड को और ज़रा डेवलप करें। तो ये कैसे याद रहेगा आपको, त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला और अगरतला में अगरवुड बहुत ज़्यादा ग्रो किया जाता है, उसका नाम भी शायद अगर की वजह से ही ऐसा पड़ा है। तो अगर जो पेड़ होते हैं, इनकी जो लकड़ी होती है काफ़ी सुगंधित होती है, तो इसका इस्तेमाल सेंट्स में, इंसेंस स्टिक्स में किया जाता है, कई जगह किया जाता है। इन्हें वुड्स ऑफ द गॉड्स भी कहा जाता है क्योंकि इतनी ज़्यादा खुशबू इनके अंदर से आती है। तो ये नेटिव है नॉर्थ ईस्ट इंडिया का और वहाँ से लेके पापुआ न्यू गिनी तक ये फैले हुए उन एरियाज़ में पाए जाते हैं। अभी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है ये, जिसको हमारे लिए स्पेशल बनाते हैं क्योंकि यूपीएससी को आदत है ऐसे चीज़ों का नाम पूछने के लिए जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड होते हैं, आईयूसीएन रेड लिस्ट पे हैं और अभी अपेंडिक्स 2 में लिस्टेड है साइट्स में, क्योंकि इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, इंडस्ट्री में भी काम आते हैं और बहुत तेज़ी से ग्रो होने वाले एवरग्रीन ट्री स्पीसीज हैं। तो इसकी ग्रोथ की जाए तो फार्मर्स को भी फ़ायदा है और Environment को भी फ़ायदा है, और क्योंकि उस रीजन में जहाँ हम ग्रीन नॉर्थ ईस्ट की और ज़्यादा ग्रोथ करना चाह रहे हैं वहाँ पे फ़ायदा हो सकता है इससे। ये सबसे एक्सपेंसिव रॉ मटेरियल है वर्ल्ड में अगर हम बात करें फ्रेगमेंट अगरवुड की, सब खुशबू के काम आता है। तो इससे ऑयल्स भी बनते हैं और इससे आप ऑर्डरलेस और हेल्थी वुड का इस्तेमाल करके ग्रो कर सकते हैं एक सेंटेड इंसेंस या फिर परफ्यूम या ऑयल जो भी आप करना चाहें। तो इससे एक एरोमेटिक रेजिन भी क्रिएट किया जा सकता है। तो ये इसकी खास बात है, कहाँ पर है, क्यों है और किस लिए यह मेंशन कर दिया। इतनी डिटेल में कि क्या प्रोसीजर है इसको ग्रो करने का वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि अगर वुड का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, इंसेंस में, परफ्यूम्स में, स्मॉल कार्विंग्स में, और कहाँ ये ज़्यादा मिलता है, तो अगरतला में। और कहा जाता है कि त्रिपुरा के अगरतला का नाम भी अगर वुड से ही शायद बना है। तो ये बात हो गई इस टॉपिक की।
हमारा next article earth overshoot day के बारे में है। इस बार फिर से जो ह्यूमैनिटी है, यानी कि पूरी मानवता, हमने साल भर में जो भी रिसोर्सेस हमें यूज करने थे अर्थ से, वो 29 जुलाई को ही यूज कर लिए। ये एस्टिमेट हमें दिया गया है World Wide Fund for Nature WWF के द्वारा। अर्थ ओवरशूट डे क्या होता है? ओवरशूट का मतलब ये होता है बियॉन्ड द पॉइंट। आपने कोई एक टारगेट बनाया था और आप उसके आगे चले गए, दैट इज ओवरशूट। देखिए, अर्थ के पास जो भी हम उसके रिसोर्सेस यूज करते हैं उसको रीजनरेट करने की कैपेबिलिटी होती है। लाइक आप किसी ज़मीन पे आग लगा दीजिए, इनंडेट कर दीजिए पूरी ज़मीन को, उसके बाद अर्थ उसे रीजनरेट कर लेगी। वहाँ पर मॉसेस, एल्गीज आएंगे, देन ग्रासेस, देन श्रब्स, फिर जंगल आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन करते हैं तो अर्थ के पास पेड़ हैं जो उसे सोख सकते हैं। लेकिन अर्थ की रीजनरेट करने की एक गति है, एक पेस है। अगर हम उससे ज़्यादा स्पीड से उसे एक्सप्लॉइट करते हैं तो लॉस होता है। अर्थ एक साल में जितना अपने रिसोर्सेज को रीजनरेट कर पाता है, हम उससे पहले ही उसे एक्सप्लॉइट कर लेते हैं। ये गति धीमे धीमे बढ़ी है, हम और जल्दी अर्थ के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते चले जा रहे हैं। ये ग्राफ आपको ये दिखाता है। शुरू में एक साल में जितना रीजनरेट होता था हम एक साल में उतना ही यूज करते थे, लेकिन अब हम ज़्यादा यूज करते चले जा रहे हैं। तो इस साल 29 जुलाई को हमने साल भर में जितने रिसोर्सेस रीजनरेट होते और जितना करती वो हमने यूज करके खत्म कर दिया। इसके बाद अब हम जो भी रिसोर्स यूज करेंगे वो अर्थ रीजनरेट नहीं कर पाएगी। ह्यूमैनिटी की डिमांड जो इकोलॉजिकल रिसोर्सेज की है वो बढ़ती जा रही है, इसलिए हम ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं। हम 74% ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं अर्थ को, मतलब हमारी नीड को पूरा करने के लिए हमें 1.7 अर्थ की आवश्यकता पड़ेगी, लेकिन अर्थ तो एक ही है। तो 29 जुलाई के बाद हम जो कुछ भी यूज करेंगे रिसोर्सेज को वो हमारे पास अब नहीं है। It will be kind of ecological deficit spending. 1970 के बाद हमारा एक्सप्लॉइट करने का तरीका लगातार बढ़ता गया है। 2020 में कोविड की वजह से थोड़ी रियायत आई थी, लेकिन एक बार फिर से हमने इस डेट को पहले ही मीट कर दिया, पहले ही एक्सप्लॉइट कर लिया। बात करते हैं world wide fund for nature के बारे में। नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल लेवल का। 1961 में फाउंड किया गया था, स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में हेडक्वार्टर्ड है। इनका काम यह है कि ह्यूमन इम्पैक्ट जो Environment पे है उसे कम किया जाए और जो वाइल्डरनेस है उसे प्रिजर्व किया जाए। दुनिया का सबसे बड़ा कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है। ये कई तरीके के रिपोर्ट्स एंड प्रोग्राम्स चलाते हैं, like living planet report, earth hour, debt for nature swap, marine stewardship council और हेल्दी ग्रोन पोटैटो। ठीक है।
हमारा अगला आर्टिकल है G A R report on drought के बारे में। Recently global assessment report on disaster risk reduction को रिलीज किया गया UN office of disaster risk reduction के द्वारा। इस रिपोर्ट में सिस्टमैटिक नेचर में ड्रॉट और उसके जो असर हैं उसको स्टडी करने का प्रयास किया गया। जो सेंडाई फ्रेमवर्क है उसके ऊपर किस तरीके का असर पड़ता है ड्रॉट का, जो एसडीजी गोल्स को हमें अचीव करना है उस पर किस तरीके का असर पड़ता है, ह्यूमन और इकोसिस्टम की हेल्थ और वेलबींग पे क्या इंपैक्ट्स पड़ते हैं, इसको एनालाइज करने की कोशिश की है इस रिपोर्ट में। अब सेंडाई फ्रेमवर्क के बारे में आप जानते हैं 2015 से 30 की मियाद में ये फुलफिल करने की बात करी जाती है, जिसमें डिजास्टर रिस्क को, जो जान माल की हानि होती है, जो आपके पेशे या लाइवलीहुड की या फिर हेल्थ के जो लॉसेस होते हैं, economic, physical, social, cultural, environmental assets का जो भी लॉस होता है बिजनेस या कम्युनिटी या कंट्री को, उन सबको प्रिवेंट करने की बात करी जाती है सेंडाई फ्रेमवर्क में। बात करें हम ड्रॉट की, तो ड्रॉट को कैरेक्टराइज करा जाता है बारिश या प्रेसिपिटेशन को कहें मोटे तौर पे उसकी कमी से, चाहे वो रेन के फॉर्म में हो, स्नो के फॉर्म में हो या स्लीट के फॉर्म में हो। जब एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए एक अवधि से ज़्यादा लेट हो जाए, पानी ना गिरे और वाटर शॉर्टेज हो जाए, उस स्थिति में ड्रॉट आ जाता है। ड्रॉट नेचुरली तो होता ही है, साथ में इसमें ह्यूमन एक्टिविटीज़ भी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। जैसे मान के चलिए वाटर का जो यूज़ है, जो कंजम्पशन का पैटर्न है, उसको प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं करा जाएगा, उस केस में भी सूखा पड़ सकता है, ड्रॉट आ सकता है। ड्रॉट को किस तरीके से आईएमडी डिफाइन करता है? ओवरऑल 10% अगर लॉन्ग पीरियड एवरेज निकाला जाए और 20% एरिया को अगर ड्रॉट कंडीशन इफेक्ट करती है, उस केस में कहा जाता है कि ये मॉडरेट या सीवियर या कंबाइंड मॉडरेट या सीवियर ड्रॉट है।
आईएमडी ने धीरे धीरे अब ये जो ड्रॉट की वोकेबलरी इसको अलग कर दिया और उसकी जगह नई वोकेबलरी जो साइंटिफिकली प्रिसाइज हों उनको यूज़ करना शुरू कर दिया है। जैसे पहले ऑल इंडिया ड्रॉट ईयर कहा जाता था या all India severe drought year कहा जाता था। अब आईएमडी जो है वो यूज़ करती है डेफिशिएंट ईयर या फिर लार्ज डेफिशिएंट ईयर जैसे टर्म्स को, जो काफ़ी ज़्यादा साइंटिफिक भी हैं और प्रिसाइज भी हैं। क्लासिफिकेशन की बात करें तो तीन तरीके के ड्रॉट्स हैं, मीटियोरोलॉजिकल, हाइड्रोलॉजिकल और एग्रीकल्चरल। मीटियोरोलॉजिकल में सीधा सीधा कहा जा रहा है जो रेनफॉल है वो 25% से भी कम हो जाए किसी एक जगह की, लॉन्ग टर्म एवरेज जो है वो 25% से भी कम हो जाए, उस स्थिति में मीटियोरोलॉजिकल ड्रॉट कहलाता है। इसके साथ में मॉडरेट ड्रॉट वो है जब 26 से 50% रेनफॉल हो एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ एरिया में। इसके बाद हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट जो होता है इसमें सरफेस या सब सरफेस वाटर सप्लाई जो है वो कम हो जाता है। अब जब वो कम हो जाएगा तो स्पेसिफिक नीड्स जो होते हैं उनके लिए भी पानी कम हो जाएगा। और ऐसी कंडीशंस के समय आप देखें साथ में क्या होता है, जो प्रेसिपिटेशन है वो एवरेज या अबव एवरेज है, लेकिन ओवरऑल पानी की कमी होने की वजह से भी हाइड्रोलॉजिकल ड्रॉट कहलाता है। और ये जो मीटरोलॉजिकल और हाइड्रोलॉजिकल हैं दोनों मिलके एग्रीकल्चरल ड्रॉट में इंपैक्ट प्ले करते हैं, दोनों ट्रिगर करते हैं एग्रीकल्चरल ड्रॉट को। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे सॉइल मॉइस्चर और साथ में जो रेनफॉल है दोनों ही इनएडिक्वेट हो जाते हैं क्रॉपिंग सीजन के समय, जिसकी वजह से क्रॉप जो है वो लंबाई हासिल नहीं कर पाता है, प्रॉपर ग्रो नहीं कर पाता है और टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, विल्ट हो जाता है, कमजोर रह जाता है। आगे देखें तो 68% इंडिया का जो एरिया है अगर आप देखें 68% ड्रॉट प्रोन है, वल्नरेबल है, ड्रॉट से ये प्रभावित हो सकता है। 33% एरिया जो है वो क्रॉनिकली ड्रॉट प्रोन एरिया में आता है इंडिया में, जहां पर रेनफॉल जो है वो 750 mm से भी कम है। 35% जो एरिया है उसको ड्रॉट प्रोन में क्लासीफाई करा गया, जिसमें 750 से लेके 1125 mm तक रेनफॉल होती है। कुछ मेजर ईयर्स भी हैं जब बहुत ज़्यादा सूखाग्रस्त था हमारा भारत, 1987 और 2002 रिसेंट ईयर्स हैं। नीति आयोग की एक बहुत ही पॉपुलर रिपोर्ट है जो कि आप वाटर मैनेजमेंट में कोट कर सकते हैं, जिसका नाम है composite water management index report. ये कहता है लगभग 2 लाख के आसपास लोग हर साल इंडिया में पानी की इनएडिक्वेट वाटर या फिर सैनिटेशन की व्यवस्था ना होने की वजह से मरते हैं। इसका मतलब ये है कि हम जीडीपी का 6% खो देंगे 2050 तक वाटर के क्राइसिस की वजह से। आगे देखें तो सिवियरिटी के बेसिस पे इंडिया में अलग अलग रीजन्स को क्लासीफाई कर दिया गया है कि कौन कौन से ड्रॉट्स कहाँ कहाँ पर कितना सीवियर हो जाता है रीजन्स में। जैसे एक्सट्रीम ड्रॉट अफेक्टेड एरियाज में राजस्थान आ जाता है, अरवली हिल्स है, मरुस्थली का इलाका है, कच्छ का जो रीजन है गुजरात में, ये सारे। फिर सीवियर ड्रॉट एरिया जो है वहाँ पर आप आंध्र प्रदेश, कर्नाटका प्लेटो, नॉर्दर्न और इंटीरियर जो तमिलनाडु के पार्ट्स हैं, झारखंड के पार्ट्स हैं, उड़ीसा के पार्ट हैं, वो सारे आ जाते हैं। और मॉडरेट ड्रॉट अफेक्टेड एरियाज जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, जहाँ पर कोंकण को छोड़ दीजिए, झारखंड हो गया, कोयम्बतूर प्लेटो जो है तमिलनाडु का और इंटीरियर कर्नाटक। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट टर्म है जो आपको जानना चाहिए, वो है फ्लैश ड्रॉट। फ्लैश फ्लड आपने सुना है, जब एकदम से बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है तो फ्लैश फ्लड आ जाते हैं। उसी तरीके से जब एकदम से सूखा पड़ जाता है उसको आप कहते हैं फ्लैश ड्रॉट।
अब ये जो रैपिड कंडीशंस है वो कैसे आ सकती है? हाई इवापोट्रांसपिरेशन हो जाए, मतलब जो प्लांट्स वगैरह हैं, जो भी सॉइल है उसका जो मॉइस्चर है वो बहुत जल्दी वाटर वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। वो कैसे हो जाएगा? जब हाई टेम्परेचर होगा, हीट वेव्स आती है तो हीट वेव की वजह से भी फ्लैश फ्लड होते हैं, विंड्स की वजह से होते हैं, हाई इंसुलेशन हो या फिर जो रेनफॉल हो वो निर्धारित समय से ज़्यादा डिले हो जाए, ज़्यादा खिंच जाए। इसको एग्रीकल्चर ड्रॉट की श्रेणी में भी रख सकते हैं क्योंकि ये डायरेक्ट इम्पैक्ट या डायरेक्ट एसोसिएशन रखता है सॉइल मॉइस्चर और क्रॉप स्ट्रेस से भी।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.